आप सभी का एन्बी न्यूज में राजधानी लाइव में सबसे पहले बात करेंगे हर्याना की देश के बाकी हिस्सों की तरह हर्याना में भी कोरोना संक्रमन के केस जो है वो काफी बढ़ रहे हैं प्रदेश के लोगों को कोरोना संक्रमन्ट से बचाओ के लिए सरकार पहले से अधिक अब सक्ति करेगी क्यूंकि प्रदेश सरकार ने कोरोना से बचाओ के लिए प्रतेक सप्ता कम से कम दो दिन मेगा वैक्सीन ड्राइव चलाने का फैसला लिया है इस सप्ता सोमवार और टीका करन अभियान चलेगा और ये हर सपता होगा आपको बता दे इसमें जादा से जादा लोगों को कोरोना संक्रमन से बचाओ के लिए ठीके लगाए जाएंगे हर्याना के मुख्यमंत्री मनुहरलाल ने पीम नरेंद्र मूदी के साथ राज्यों के मुख्यमंत्री की समिक् करना रहने और कोरोना से बचाओ के लिए तमाम पुकता तैयारिया करने के निर्देश दिये हैं बैट्र के बाद मुख्यमंत्री मनुहरलाल ने बताया हर्याना में अब तक साड़े साथ लाख लोगों को कोरोना वैक्सीन लग चुकी है बीते सोबवार को प्रदेश में ए एक लाख साथ हजार लोगों को टीके लगाए गए और ज्यादा जानकारी देने के लिए हमारे साथ समधा था अभिशेग जुर्दे अभिशेग जब पीएम के साथ बैठे को रही थी तो और क्या कुछ जानकारी सीम ने साजा की थी को लेकर जो है वैति तीई इसमेई हर्याना के मुख मंतरी शामिल थे उत्मनहोंने तो जानकारी दी पर्दान मंटरी तो उसमें या कि हरेयाना में सता में दो बार जो है मेगा वैक्सीन ड्राइव जो है चलाया जाएगा यह जो अब तक जो उन्होंने जानकारी दी कि साड़े साथ लाख जो लोग है प्रडेश के उनको जो है करोना वैक्सीन जो है लगाई जा चुकी और बीता जो सौमवार था उतने सबसे ज़ादा जो है प्रडेश में वैक्स जो है अकेले सौमवार को जो है एक पॉइंट जो लाख लोगों को जो जो है वो दी गई तो अधिक जो दिया जाएगा यह भी जो है मुखमंतरी मुरोनलाल खचर ने जो है इस वीडियो कॉंसेंसिंग के जरिये जानकारी दी वहीं परडेश में आईटी पीसी आर टेस्ट दर्ट परतिशत और वहीं परतिदरी टेस्टिंग दर जो है बढ़ा दी जाएगी यह भी उन्होंने कहा इस तरह है पहले की तरह किये जाएंगे वीज से प्ट्चिस पीस हजार जो टेस्ट है रोज जो आई इस तरह का जो तैयारियां की जारी हैं कि पच्चिस पीस तीस इने जो है अपील की है जनता से की जादस्ट जाद मांक और सूशल डिस्टिंसिंग का पालन करें और वहीं जो मांक बैनेंगे अबिशेक जिस तरह से कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हालाकि हर्यादा से इतने मामले सामने नहीं है लेकिन महराष्ट गुजराथ में सबसे जादा मामले आ रहे हैं तो ऐसे में क्या हर्यादा में जिस तरह से बाकी के राज्यों में night curfew की बात सामने आ रही है तो हर्यादा को लेकर क्या इस परकार की कोई जानकारी इस तरह कि अभी कोई भी जो है इंडिकेशन जो है हर्याना सरकार की कहिए अत्वात व्यवाद की और से जो है नहीं है अभी क्योंकि जो हर्याना में जो कुरूना है उसके संतरमन की जो केसिज आ रहे हैं वो नाम मात्रुस के तॉर तो इसको कहा जाएथा है अगर अन्य जुदा एक्टिव जो केस है वो सेंपीस सो चालिस है मतलब यानि कि चार पॉइंट जो 65 प्रतीशत की दर से जो है करोना केस हर्याना में बढ़ रहे हैं और वहीं सेकल्टी जो रेट है वो बहुत ही माइनर्स है वन पॉइंट वन वन परसेंट जो है और जो कल की बात करें द सब्सक्तानमें और करनाल में 81 और वहीं जो तीन ऐसे जिले हैं हर्याना में जहां पर सबसे कम यानि की जीर परतिशारा उसमें चर्शी दादरी में अंदरगड और नू जिला ऐसा है जहां पर एक भी जो है नया केस नहीं आए तो यह जलूर कहा जा सकता है कि हर्याना में थे जुआ ज्भी यह जिस तरह से जब कोरूना आया था डोक्टरस कियों से सापतोर पर कहा जा रहा था कि जिन राजियों में केसे जादा रहे इसका मतलब वहां पर टेस्टिंग जादा हो रही है और हर्याना में अगर अगर फिलाल कम आ रहे तो कैस के पीछे वज़ा ये तो नहीं कि वहां पर टेस्टिंग कम हो रही है अगर टेस्टिंग जो है अगर इस तरह के संकरमिश है और नहीं सामने आ पारे या टेस्ट नहीं करवाये जाए तो उनसे सामने आ जाएगी जल्ब जो है अब ये टेस्टिंग जो है वो हर्याना में बढ़ा दी जाएगी अगर बात करें तो वहां पर बाजारों का क्या हाल है जो प्रेस करते हैं वो इसमें कहीं नहीं बचाव जो है वो इनी शर्तों पर है जो है और आप पूब्लिक प्लेस में जा रहे हैं या दो से अधिक वेस्टी आपके साथ मौझूद हैं तो आपको एक ज़्यादा अगर आपके अलावा कोई दो और वेस्टी भी है तो आपको मास्क का जो है उप्योग जरूरी है वो अगर आपको करोना से बचना है और वहीं जो सोशल डिस्टेंसिंग है वो सबसे बड़ा इसका जो है उपाय है इससे बचाव का एक बहुती आसान जो तरीक है लेकिन कह पहने जाते हैं वो पूरा प्रॉपर तरीके से नहीं सिर्फ मुझ पे लगा लिया जाता है जो नाक है उसको नहीं डखा जाता तो इस पर एक जरूर संक्तरमन को फैलने का खत्रा रहता है लेकिन जनता को भी इसमें अवेर रहना पड़ेगा और जनता को भी खुद एनिसि अपील की गएगी कि जो है कुरोना से बचाओं के लिए जादा जादा मात को सोचल डिस्टेंसिंग को से की जा रही है सोचल डिस्टेंसिंग का पालन करें मास्क जरूर पहने हाथों को सेनेटाइस बार बार कते रहे अभिशेक सवाल यहां पर यह भी बन रहा है कि अब इसके सब्सक्राइब करें हर्याना में नहीं आ रहे तो उसके पीछे टैस्टिंग खेर अभी सामने आ जाएगी लेकिन तस्वीरे में जानना चारी हूं हाला कि शादियों की बात करें होटल रिस्टान की बात करें बाके जगाओं पर बंद कर दिए लेकिन शादियों को लेकर और शौक समारों को लेकर जो गाइडलाइज जा रही की गई है क्या ऐसा कुछ हर्यान में भी लागू किया गया है बात करें इम्मिनुटी सिस्टम और खोते हम गोजे हैं है ज़्यादा परभावी थाबित होता है अगर केजी का इम्मिनुटी सिस्टम प्रॉंग है तो उसको जो है करोना एक उससे बचाव हो सकता है लेकिन ये जरूर है कि हर्याना और महाराज के मकाबले केस अभी कासी कम सामने आ रहे हैं तो इस स्वास्त व्यास्ताएं और स्वास्त विभाग है उसकी और तक्ति से पालन कर्वान प्रशाशन के और से जादे ज़र्शाशन की अपील करना ये इस तरह की जो चीज़ें इस? तो जरूर लाब दायक होती है, जरूर अवेरनेस जो लगातार जो की जाती है सरकार के दौरा या प्रिशार्शन के दौरा, वो कहीं न कहीं इसमें सयोग करती है, तो जरूर करोना के बचाओ के ये एक मुख्य कारण रह सकते है हरयाना में, और वहीं जो अब आने वाला जो स जरूर के दौरा जो जो जरूर लाब दायक है, जो जो लगातार बढ़ाया जाएगा और वहीं टेस्टिंग की जो है, पचिस-क तीस हुजार जो जो तो करोना के दूपेस है, वो भी जरूर इनमें इजाफा भी ओसकता है, और ये क्लियर भी होसकता है, जो कहीं जो सबसे बड़ा सवाल है हर्याना की बात करें वहाँ पर अगर किसी नेता मंत्री का कोई कारेक्रम होता है वहाँ पर तस्वीरे कैसे देखने को मिलते हैं क्या नेता मंत्री पालन करते दिखाई दे रहे हैं आप अजए और लेद Ouch को अगरा ゆदेखने की डर Evet यहाँ असा नहीं है कि जो नेता है या नको होता का आइधक्रम मांًक और अगर जो सामने वाला बैठा आई उत को देकर वियर मास की याद आढ आया कि और पहनना भी च commissioned ए göra तो असा नहीं है है कि जो नेता है या उनके जो क पर बारे करह में उसमें मास्क बिस्टली नदारत रहता है, क्योंकि आप जो करोना की सेकिंटर जो ड्राइव है, जिस तरह की जानकारी मिल रही है, जिस तरह की खपरे आ रही है, जिस तरह से बढ़ रहा है ये, तो उसको देखते हुए जंता भी जो है, शेहरों में जादा ग्रामी नदारत कारा हैं, जिस तरह सेकिंटर चपड़ाद के मांस्क पर जिस सथी कारी मिल रूए जो इस तरह की से इसलिश सब rozp मेराँ मुद आक़े। केंद्र द्वारा संसद में एंसिटी एक्ट से जुड़ा एक संशोधित बिल पेश किया गया है जो की उपराज जेपाल को मिलने वाले अधिकार को बढ़ा देता है ऐसे में अमादमाब पार्टी इस मसले को विरोध तेज कर रहे हैं यामादमी पार्टी साफ़तोर पर प्रदर्शन करते हुए कह रही है कि इस तरहां से तो मुख्य मंत्री का कोई मतलब भी नहीं रह जाएगा पार्टी द्वारा आयोजी धरने में शामिल होने के लिए सीयम अरविन केजरिवाल जंतर मंतर पर पहुंचे थे उन्होंने मंच से केंदर सरकार पर निशाना साधा केंदर के इस बिल से दिल्ली के लोग दुखी है जंतर मंतर से सीयम केजरिवाल ने ये कहा अगर लजी ही सरकार है तो दिल्ली में चुनाव का क्या मतलब है दिल्ली में विजेपी ने सरकार गिराने की कोशिश की है ये लोग देश में सरकार गिराने के लिए जाने जाते है केशरिवाल ने ये भी कहा उस कानून में लिखा है कि दिल्ली सरकार का मतलब LG होगा, फिर हमारा मतलब क्या होगा, हमारे साथ धोका हो गया है, इससे दिल्ली के लोगों में गुस्सा है आम दिल्ली की जनता कह रही है हमको आम आद्मी पार्टी चाहिए लेकिन ये चोरी से दिल्ली में राज करना चाहते हैं एक छोटा बच्चा क्रिकेट हार गया तो बल्ला बोल लेकर भाग गया वैसे ही ये जनता का राज खत्म करना चाहते हैं कानून में लिखा है, एक बात तो लिखी है कि अब से दिल्ली सरकार का मतलब होगा LG उस कानून में लिखा है कि अब से दिल्ली सरकार का मतलब होगा LG तो भाई सा फिर हमारा क्या मतलब होगा? फिर जनता का क्या मतलब होगा? फिर आपका क्या मतलब होगा? फिर देश की जनता का क्या मतलब होगा? अगर दिल्ली सरकार का मतलब एंदी होगा तो दिल्ली की जंता कहां जाएगी दिल्ली की जंता की चलेगी मुख्य मंत्री कहां जाएगा फिर चुनाव क्यों कराए थे फिर चुनाव क्यों कराए थे जंता लाइन में क्यों लगी थी जन्ता की सरकार का कोई मतलब नहीं बचा और ज्यादा जौनकारी देने के लिए हमारे साथ समधाता राजीव जूर गए राजीव आप से जानना चाहेंगे जंतर मंतर पर आम आद्मी पारती की और से जो प्रदर्शन किया उस दोरान केजरीवाल ने क्या कुछ आ बिशे मिलकुशे है जिस तरही से अर्भीन केस्रीवाल ली जिस तुर गयंने सरकार के उन्हां चेनाखे पर करना शाथ उल्थी के अंदर K certains सरकार को परिये से फिरह के बनाना पर आप लगाया तो बाच्ता के दिली परदे सब्दक्त जी उन्होंने भी जिस तरी किसे चुनाव का मद्दे निजर चल रहा है यानि की 2022 के जो चुनाव है निगम के उसको मंद्दे रहें रखते हुए एक दिसरे कोपर आरोप लगाया जा रहे है मगर एक चीज इसपर चाजितरी किसे कहा जा रहा है कि एल जी के पास अधिकार दिये जा रहे है जिली सरकार के सारे जो जिली सरकार के अधिकार होने चाहे थे वो ऐल जी को दिये गए है और उससे कहीं न कहीं दिली सरकार को काम करने में बड़ी बिखकते हो रही है मगर देखना होगा क्या इससे कितना फाइदा हो सकता है क्योंकि राजमीती जरूरी स्टर्ट कर दी गई है मगर जनता को कितना फाइदा होने वाला है ये जरूर देखना होगा जी बिल्कुल राजी उबात करें LG के अधिकारों की और मुख्यमंत्री के अधिकारों की ये विवाद पहले से चलता रहा है और SMA सुप्रम कोट ने भी इस मामले में दखल दिया था और अधिकारों को बाट दिया था तो उसके बाद संशोधन की जरुत आखित क्यों पढ़ रही है क्या लगता आप देखें बिल्कुत सही का आप में यहाँ पर एक की समझनी होगी कि दिल्ली सरकार जब 2014 के अंदर आई थी तो कही ही न गहीं है यही आरूप बार बार आरविन केसरिवाल जी कि तरफ से लगाए गयता। तो उससे साथ जाई रहा है कि जो कानून लेकर आया जा रहा है वो सिर्फ इसलिए लेकर आया जा रहा है कि दिल्ली सरकार के जितने भी अधिकार होंगे क्योंकि दिल्ली सरकार सिर्फ कि अधिकारी के तौर पर काम करेंगे कि जिससे तरी केसे दिल्दी सरकार में जनता के वारे में काम किए है चाहि बिज्ली फिरी को लेकर हो या पाणी फिरी को लेकर हो या मैधाव की चुनाक्षा को लेकर हो जो बैसों के लिए पिरि वा jetzt ह multicist like आ लगे जिस तरीके से कहें कि अधिकार दिये जा रहे हैं अगर सारे अधिकार एल जी के पास ही चले जाएंगे तो मुख्यमंत्री का तो कोई मतलब भी नहीं रह जाएगा काइदे से तो वहां पर राष्ट बति शाशन ही लागू हो जाएगा तो ऐसे में चुनाव का तो कोई एहमियत या चुनाव का कोई मतलब ही नहीं रह जाएगा जिस तरह के से एल जी को सारे अधिकार दिये जा रहे तो फिर दिल्ली सरकार का तो कोई रूली ही नहीं मतलब नहीं चुनाव कराने ही जरूत पड़ती है और ना सीथे-चीथे कहे तो फिर बाजपा का ही दबदबा बनेगा तो इससे कही नहीं राजपती सार्चा नहीं चलता है और कही न है कि इंतर सरकार की तो दिल्ली सरकार के पास पर कोई रह जाएगा सिर्फ एक अधीकारी के तोर पर कह सकते हैं एक फाइल बनाई जायाई कि फाइल को सिर्फ एलजीय को दे दिया जाएगा और अगर इस फिर पर महर लगा देते हैं तो फिर काम करने का लिए क्रिम कर्मचारियां उनका अधीकारी दिल्लि सरकारों पर रहाएगा तो प्रदर्शन जब किया गया कल जंतर मंतर पर तो वहां पर कौन कौन दिखाई दिया सर्फ आमाद्वी पार्टी के सांसद विधायक नेता मंतरी कारे करता ही थे या पर विपक्ष के भी वहां पर लोग थे या आम जंता भी थी कौन कौन वहां पर था जोनतर मंतर पर भी पार्टी के ही कारे करता है, और काफी डो बजे का समय दिया गातों, राणविंद कैसरी वाज जी पह deep सब्सक्राइक करीड और उसके बाद में जो летखने में कुछाद कर ही कारे करता है, जरूर थे मगर कही ना कहीं जो पहले उससे पहले थीक दो वजे से पहले क्यांग्रेस का प्रताशन भी था और नील चौदरी जो थे वो उन्होंने भी प्रताशन किरिया इसी कानून को लेकर मगर जिस तरीके से दोनों ही पार्टी है यानि कांग्रेस और आमाधी पार्टी ने जिस तरीके से एक ही दिन के अंदर प्रताशन किया उससे साब जाहिर होता है कहीं न कहीं बीजेपी को गेरने की कुशिक की जा रही और बीजेपी के जो कानून आ रहा है और उसे जो कहीं पसिएघैर के निज गटे कर दिलिके पास होगा तो कहीना कहीं इसके लेकर कहीं विपच्छ और करे से जानकारे सब्सक्राइब और कहीं न गई केंदर सरकार को गेरेंगी कोशिश की जा रही है मगर देखना होगा दौनों की रेड़नीती से केंदर सरकार को कितना फरक परता है शुक्रिया राजी उजादा जानकारी देने के लिए फिलाल आपको बता दे आमाद भी पार्टी लगातार प्रदशन कर रही है क्योंकि सारे अधिकार LG को दिये जा रहे है इससी के साथ रुख करते अगली खबर के और मंसुक खिरेन मोत मामले में C.I.U. अधिकारियों में से एक ने N.I.A. को बयान दिया है बयान में C.I.U. टीम के एक PSI ने कहा है उसने अपने वरिष्ट यानी सचिन वाजे की ओर से दिये गए निर्देशों के अनुसार सभी CCTV फुटेज और DVR जप्त कर लिये थे क्योंकि सचिन वाजे ही इस केस की जांच का नितरतु कर रहे थे लेकिन सचिन वाजे ने उन्हें कभी ये नहीं बताए कि ये DVR क्यों बरामत किये गए उन्हें बस ये पता था कि ये जांच का एक हिस्सा है जिसे C.I.U. को सोब दिया गया था कथित का नामों और सबूतों से छेड़ चार करने की साजिश के बारे में उन्हें कुछ पता नहीं था A.T.S. के D.I.G. शिवदीप ने ठाने A.T.S. कार्याले में मनसु खिरेन की मोत के मामले में साड़े छे घंटे की जांच की इस दोरान पुलिस उपायुक्त राजकुमार शिन्दे भी चार घंटे के लिए शिवदी प्लांडे के साथ थे A.T.S. ने पोस्त माटम करने वाले डोक्टरों से भी पुच्च ताज की डोक्टरों और पुलिस के साथ A.T.S. के एकवरिष्ट अधिकारी ने भी पुच्च ताज की A.T.S. के मताविक मनसु खिरेन मामले में सही दिशा में जांच चल रही है तो मनसु खिरेन मोत मामले में फिलाल मास्टर माइंड को लेकर सवाल उठ रहे हैं कि आखिर इस मामले में मास्टर माइंड कोन है क्या सचिन वाजे मास्टर माइंड है या पर उनके पीछे भी कोई है तमाम इसे पहलू सामने आ रहे हैं जिनको जोड़ कर देखा जा रहा और ये जांच करने की कोशिश की जा रही है आखिर पूरा मामला है क्या फिलाल सही दिशा में ये जांच चल रहे है ये बात सामने आई है ATS के मताबिक जांच जारी है और जल्द ही खुलासा होगा लेकिन फिलाल जो अपडेट है वो ये है कि CIU के अधिकारियों में से एक ने ये बयान दिया है कि CCTV और DVR जब्त किये गए थे सचिन वाजे के कहने पर और सचिन वाजे ही इस केस की जांच का नेतरतू कर रहे थी क्यूं बरामत किये गए थे ये नहीं पता था छेड़ छार और साजिश के बारे में कोई जानकारी नहीं थी लेकिन जिसने ये जब्त किये थे उसने CIU को सोप देने के लिए जब्त किये थे उससे सर्फ इतनी ही जानकारी थी और ज्यादा जानकारी देने के लिए समवादाता हमारे साथ सत्य प्रकाश लाइव जुड़ गे सत्य प्रकाश आपसे जानना चाहेंगे कि किन किन एंगल से जांच हो रही है पेज काम फस रहा है क्योंकि काफी संजीदा ये मामला हो गया इस वक्त सब्सक्राइब कर रही है इस और ये पी आई सचिर्वाजे की क्रेपतारी के बाद तमाम अहम फिराग नाइएओ के मिले हैं वहीं एटिएस लगातार मन्टु की माउत की जांच कर रही है जिस तरह से कल देश्याम मन्सुक इरन की मौत को लेकर एटी ऐस उनके घर तब सर पहुची थी उसी दोरां एना ये भी लगा तार मन्सुक हिरन की मौत को लेकर और कि इस दहुरां तमाँ हम शमुत मिले ते उना नके स्कπेशी होट που लैपथाप मिले ते उनकी जोँ जुवर तमों के गर्डायूारें विली थी और इस दहुरां उनके सबस्के अच्ञूट आगा जिसको डिलीट करने की यानि के नश्ट करने की पूरी कोशिस की गई थी अलाकि यह सिस्टीटीवी पुटेज के बाद मंगवाएगा था जिसमें उन्हीं के अधिकारी काजी ने साब पर पर कहा है कि उनको इस विसे में कुछ पता नहीं था कि सचीन वजे आखिरकार अपनी सुसाइटी का फुटेज क्यों मंगवा रहे है कि सत्यप्रकाश आप से जानना चाहेंगे फिलाल वो सिटी सिटीवी फुटेज जो है क्या वो खत्म कर दिये गए निश्ट कर दिये गए या फिर उनके तहत कोई जानकारी जुट पाए गया गया की लेकिन रिटीट करने की बेहुस्ता जो है नईये के पास है वो वरंसी टीम की मदद से उसको रिटीट करेगी उसके बाद जो है इसका आहम बड़ा खुलासा करेगी लेकिन जिस तरह से मर्सेटीज कार में उने छे लाक रुपे के साथ पीपी किट और तमाम मशीने बरामक की गई जिसमें पैसे का सवाल उटते है कि सचिन वजे ने इतने बड़े मामले को अकेले अन्जाम दिया है या और भी उनके साथ कई लोग है बलकुल सत्य प्रकास सवाल यहां पर यह उठा है कि आखिर मास्टर माइंड कोई और है या सचिन वाजे ही इसके मास्टर माइंड से पूरे क्यूंकि ज तफेद कुट्टे पैजामे की जो बात की जा रही है यह पीपी की बात की जबोक को तुन्होंने को पूला कि मही हूँ लेकिन वो पीपी किट नहीं है बलकि एक तफेद पैजामा कुट्टा है जिसकी यह दिलाई है वहीं दूसरी तरह इमांसी आपको एक अहम बात बता है कि जैसे ही सचीन वजे की रिपतारी होती हुँ उसके बाद आनन फानन में महराश सरकार ने यहां के आयूव परमभी सिंग को टबातले कर दी यह हैं अब टबातले के बाद कहीं-कही नाईय की सकिस हुई है परम बी सिंग उपर है अलाकि यह भी बताय जाजा सकता है कि नाये कभी भी परम्भिर्ष्टी को तलब कर सकती है क्योंकि मन्सुख हिरें की मौत की मामले की जात लगातार सचीन वाजे कर रहते इसकी रिपोर्टिंग खुद सचीन वाजे परम्भिर्षिंग को ते रहते तो जाहीत और पर तमाम खुलाशे होने की आशंका है चुक्री है हमर साथ जुड़ने के लिए अपनी राय देने के लिए जानकारी देने के लिए तो फिलहाल अपडेट आपको दी गई है लगातार इस मामले पर और अपडेट आपको देते रहेंगे फिलहाल राजधानी लाइज स्पेशल ब्रेटन में इतना ही आप देखते र अढराज प्देड़ आपको देखते राज़ अपना के लिएम को देखते राज़े सावप इस श네 fian tsunami देखते रहें आपको देखते रहें कि अबना के देखते अवन्यत घ्लस्वारे । कम ब्रेक और जादा खबरों के साथ देखिए A&B News एन चैनल नमबर पर